हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। ADHYAYAN GANGA के यूट्यूब मंच पर आप सभी का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन। प्रतियोगी परीक्षाओं में पूर्ण सफलता के लिए ADHYAYAN GANGA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज आपका टॉपिक रहेगा स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आज देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था? और स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था 1863, 1863 ईस्वी में जन्म हुआ था स्वामी विवेकानंद का। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा, स्वामी विवेकानंद का जन्म कहाँ हुआ था? और स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, स्वामी विवेकानंद के बचपन का क्या नाम था? और स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। नरेंद्र नाथ दत्त नाम था स्वामी विवेकानंद का। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? और रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? और रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी 1897, 1897 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, किस प्रसिद्ध समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी? तो देखिएगा महत्वपूर्ण पुस्तकें ज्ञान योग, कर्म योग और राजयोग, ये लिखी थी स्वामी विवेकानंद ने। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, किस धर्म सम्मेलन में विवेकानंद ज़्यादा विख्यात हुए? और ये शिकागो के धर्म सम्मेलन में विख्यात हुए थे स्वामी विवेकानंद। डंका बजाया था पूरी दुनिया में इंडिया का, और यहाँ काफ़ी प्रसिद्धि मिली थी स्वामी विवेकानंद को। तो शिकागो धर्म सम्मेलन। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु, धर्म गुरु कौन माने जाते हैं? और वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु माने जाते थे स्वामी विवेकानंद। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, स्वामी विवेकानंद ने किन पत्रिकाओं के माध्यम से अपने विचारों को प्रकाशित किया? और स्वामी विवेकानंद ने दो पत्रिकाओं के माध्यम से अपने विचारों को प्रकाशित किया, और वो पत्रिकाएं थी नंबर एक प्रबुद्ध भारत, और प्रबुद्ध भारत इंग्लिश में प्रकाशित होती थी, और दूसरी पत्रिका थी उद्बोधन, जो बंगाली भाषा में प्रकाशित होती थी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टेन, स्वामी विवेकानंद की मृत्यु कब हुई? और 1902, 1902 1902 ईस्वी में बंगाल के बेलूर मठ में ध्यान के दौरान मृत्यु हो गई थी स्वामी विवेकानंद की। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न आपके समाप्त हुए। एक बार फिर से रिवाइज करिएगा जिससे कि ये टॉपिक आपका यहीं का यहीं कंप्लीट हो जाए। चलिए शुरू करते हैं। स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था? और स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था 1863 में, अठारह ईस्वी में जन्म हुआ था स्वामी विवेकानंद का। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा, स्वामी विवेकानंद का जन्म कहाँ हुआ था? और स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, स्वामी विवेकानंद के बचपन का क्या नाम था? और स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। नरेंद्र नाथ दत्त था नाम इनका। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? और रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। Question number five, Ramakrishna mission की स्थापना कब हुई थी? और रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी 1897, अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, किस प्रसिद्ध समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी? और ये लिखी थी तीनों पुस्तकें स्वामी विवेकानंद ने। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, किस धर्म सम्मेलन में विवेकानंद ज़्यादा विख्यात हुए? और शिकागो के धर्म सम्मेलन में ज़्यादा विख्यात हुए थे स्वामी विवेकानंद। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु कौन थे? और वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु माने जाते थे स्वामी विवेकानंद। Question number nine, स्वामी विवेकानंद ने किन पत्रिकाओं के माध्यम से अपने विचारों को प्रकाशित किया? और आंसर होगा स्वामी विवेकानंद ने दो पत्रिकाओं के माध्यम से अपने विचारों को प्रकाशित किया था। और वो दो पत्रिकाएं पत्रिकाएं हैं। एक पत्रिका है प्रबुद्ध भारत जो इंग्लिश में प्रकाशित होती थी, और दूसरी पत्रिका उद्बोधन जो बंगाली में प्रकाशित होती थी। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, स्वामी विवेकानंद की मृत्यु कब हुई? और स्वामी विवेकानंद की मृत्यु हुई थी 1902 ईस्वी में बंगाल के बेलूर मठ में ध्यान के दौरान इनकी मृत्यु हो गई थी। और ये स्वामी विवेकानंद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपके समाप्त हुए। ये वीडियो आपको कैसे कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और ADHYAYAN GANGA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। जय हिंद।